हेलो, नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल, जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का हमारे इस डेटा स्ट्रक्चर रिवील प्लेलिस्ट के लेक्चर नंबर 12 पे, जहां आज हम देखने जा रहे हैं कि कैसे हम डबली लिंक लिस्ट में किसी भी एक रैंडम पोजीशन पे कोई भी नोड कैसे इंसर्ट करते हैं। ठीक है, तो लास्ट के वीडियोस में हमने देख लिया था कि डबली लिंक लिस्ट में कैसे हम इंसर्शन फ्रॉम बिगिनिंग और इंसर्शन फ्रॉम एंड करते हैं, और उसी कड़ी को आज आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे कैसे एक रैंडम पोजीशन पे हम इंसर्ट करते हैं किसी भी नोड को। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा वीडियो पे आते हैं। चलो, इंसर्शन एट एनी पोजीशन, ठीक है, इन doubly linked list. भैया मतलब क्या है? मैं का मतलब ये है कि हमारे पास एक लिस्ट है यार, ठीक है, मान लो हमारे पास एक लिस्ट है, ये नोड वन है, ये नोड टू है, ये नोड थ्री है, ये नोड फोर है, ठीक है, और ये नल को पॉइंट कर रहा है, ये इधर नल को पॉइंट कर रहा होगा, ये इसको पॉइंट कर रहा होगा, ये इसको पॉइंट कर रहा होगा, ये इसको पॉइंट कर रहा होगा। ओके, हेड हमारा इस पे है और टेल हमारा इस पे है, ठीक है। हमें दे दिया गया एक नया नोड, हमें दे दिया गया एक नया नोड जो कि ये इधर नल को पॉइंट कर रहा है, इधर नल को पॉइंट कर रहा है, और हमें बोल दिया गया कि इसको थर्ड पोजीशन पे इंसर्ट करवाओ, थर्ड पोजीशन पे, थर्ड पोजीशन पे इंसर्ट करवाओ, इंसर्ट करवाओ, ठीक है। तो अगर पोजीशन देखें तो जो हमारा नोड वन है उसकी पोजीशन वन है, ठीक है, नोड टू की पोजीशन टू है, नोड थ्री की पोजीशन थ्री है और नोड फोर की पोजीशन फोर है, ठीक है। तो थर्ड पोजीशन का मतलब क्या है कि जो नया नोड है हमारी सेकंड, हमारी सेकंड और थर्ड के बीच में कहीं आ रही होगी, हमारी सेकंड और थर्ड के बीच में कहीं इंसर्ट हो रहा होगा यार, ठीक है, इस वाले जगह पे, ठीक है। तब ये नया नोड हमारे तीसरे पोजीशन पे आ जाएगा और फिर जो नोड थ्री था वो पोजीशन फोर पे आ जाएगा और ये जो नोड फोर था वो पोजीशन फाइव पे आ जाएगा, ठीक है। तो रिजल्टेंट लिस्ट हमारी कैसी हो जाएगी, रिजल्टेंट लिस्ट हमारी ऐसी हो जाएगी, node one, node two, node two के बाद नया नोड इंसर्ट हो चुका था हमारा, ठीक है, न्यू नोड, अब न्यू नोड के बाद फिर नोड थ्री आ जाएगा हमारा और फिर नोड फोर आ जाएगा हमारा। और ये नल को पॉइंट कर रहा होगा, ये इसको पॉइंट कर रहा होगा, ये इसको पॉइंट कर रहा होगा, ये इसको, ये इसको और ये नल को, ठीक है। हेड हमारा इस पे, टेल हमारा इस पे है। अब पोजीशन क्या होगी, तो ये पोजीशन वन टू, तीसरे पे हमारा नया नोड इंसर्ट हो चुका होगा, नोड थ्री चौथे पे आ चुका होगा, नोड फोर पांचवें पे आ चुका होगा, ठीक है। हमें ये काम करना है, हमें ये काम करना है, ठीक है। स्टेप्स देख लें, अप्रोच कैसे करते हैं भैया, अप्रोच स्टेप्स देख लेते हैं यार, ठीक है। चलो स्टेप वन क्या था, स्टेप वन insertion का कोई भी केस हो, सबसे पहला स्टेप क्या है भैया, एक नया नोड क्रिएट करना है, क्रिएशन ऑफ न्यू नोड, क्योंकि बिना नया नोड क्रिएट किए हम इंसर्ट करवा ही नहीं पाएंगे, ठीक है। स्टेप टू क्या है भैया, एम्प्टी लिस्ट को हैंडल कर लो भैया, एम्प्टी लिस्ट को हैंडल कर लो, क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है ना यार कि हमें बोल दिया गया कि दसवें पोजीशन पे इंसर्ट कर दो, बट हमारी लिस्ट ही एम्प्टी होगी तो हम क्या ही दसवें पोजीशन पे इंसर्ट करेंगे, तो हमें एम्प्टी लिस्ट को भी हैंडल कर लेना है, ठीक है। और step three, non empty list को हैंडल करना है, नॉन एम्प्टी लिस्ट को हैंडल करना है। अब याद करो, याद करो सिंगली लिंक लिस्ट में मैंने insertion एट एनी पोजीशन में तुम्हें एक बात बताई थी कि नॉन एम्प्टी वाले केस में हमारे पास तीन Subcases होते हैं। नॉन एम्प्टी लिस्ट के केस में हमारे पास तीन Subcases होते हैं, कौन कौन से? मैंने कहा कि पोजीशन की किसी एक वैल्यू के लिए हमें insertion एट बिगिनिंग करना होगा, हमें पोजीशन के किसी एक वैल्यू के लिए हमें insertion एट बिगिनिंग करना होगा। हाँ, insertion एट पोजीशन की वो कौन सी वैल्यू होगी वो मैं बताऊंगा, insertion एट बिगिनिंग वाला केस, ठीक है। सिमिलरली पोजीशन की किसी एक वैल्यू के लिए हमें insertion एट एंड भी तो करना होगा। हम्म, पोजीशन की वो कौन सी वैल्यू होगी वो भी मैं बताऊंगा, insertion एट एंड। अब इन दोनों के अलावा कोई भी एक रैंडम पोजीशन अगर रहे तब क्या करना है, रैंडम पोजीशन, ठीक है। सारे स्टेप्स को तोड़ तोड़ के देखें, क्या देखते हैं यार। स्टेप वन क्या था, creation of node, creation of node, ठीक है। कैसे क्रिएट करते भैया, कुछ नहीं, एक लाइन का Code है बस। नोड स्टार टाइप का एक न्यू नोड बना लो, न्यू नोड बना लो और न्यू कीवर्ड के साथ कंस्ट्रक्टर को कॉल कर दो, कुछ वैल्यू दे दो अंदर, बस नोड हमारा क्रिएट हो जाएगा। हाँ, स्टेप वन आपका बहुत ही अच्छे से क्लियर हो चुका है अभी तक तो यार, इतनी वीडियोस आपने देख ही ली हैं। स्टेप टू, एम्प्टी लिस्ट को हैंडल करना है यार, एम्प्टी लिस्ट को हैंडल करना है, ठीक है। एम्प्टी लिस्ट कैसे पता लगाते हैं भैया? पिछले चार पांच वीडियोस देखते आ रहा हूँ, आप एक ही बात लिख रहे हो बार बार कि अगर हमारा हेड नल पे हो, अगर हमारा हेड नल पे हो इसका मतलब लिस्ट एम्प्टी है। उस केस में हमें क्या करना है? उस केस में कुछ नहीं करना है यार, बस हेड और टेल को न्यू नोड पे पॉइंट करा दो, हेड और टेल को न्यू नोड पे पॉइंट करा दो। इस केस में पोजीशन की वैल्यू कुछ भी दी होगी ना, कोई मतलब नहीं रखता, ठीक है। और इतना करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाओ यार, ठीक है। तो ये हो गया एम्प्टी लिस्ट केस। अब मेन गेम यहाँ आता है, non empty list case, non empty list case. भैया ये कुछ अच्छा दिख रहा, इसको समझा दो, मजा आ जाएगा। मैंने कहा चलो। Subcase वन क्या था इसमें, मैंने क्या बोला, तीन केसेस है ना। Subcase वन क्या था, insertion एट बिगिनिंग वाला, insertion एट बिगिनिंग वाला केस था ये। तो मैंने क्या बोला था कि पोजीशन की कौन सी ऐसी वैल्यू होगी जिसमें हमें insertion एट बिगिनिंग कॉल करना होगा। भैया एक ही वैल्यू होगी कि अगर पोजीशन की वैल्यू वन दी हो हमें तो हमें इंसर्ट एट बिगिनिंग करना है। साफ सीधी बात है यार, इसमें तो कुछ सोचने वाली बात नहीं थी, बच्चों की चीज़ है तो। भैया अगर पोजीशन की वैल्यू वन दी होगी ना हमें कि पहले पोजीशन पे जाके इंसर्ट कर दो, मतलब साफ सीधी बात है, इंसर्ट एट बिगिनिंग कॉल कर दो सीधा, इंसर्ट एट बिगिनिंग कॉल कर दो सीधा, हेड टेल डेटा के साथ, ठीक है। और इतना करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाओ, इतना करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाओ, ठीक है। Subcase वन क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। Subcase two, subcase two insertion at, insertion at end वाला केस, insertion एट एंड वाला केस, ठीक है। कैसे कर रहे थे हम भैया? पोजीशन की कौन सी वैल्यू ऐसी होगी, पोजीशन की कौन सी ऐसी वैल्यू होगी जो हमें insertion एट एंड कॉल करना होगा। मान लो हमारे पास एक लिस्ट है, हमारे पास एक लिस्ट है यार, ठीक है, जिसमें तीन नोड्स हैं, ठीक है, जिसमें तीन नोड्स हैं, ठीक है। ये नल को पॉइंट कर रहा है, नल को पॉइंट कर रहा है। तो पोजीशन की कौन सी वैल्यू होगी, पोजीशन की कौन सी वैल्यू होगी कि जो हमें एंड में इंसर्ट करना होगा, मतलब यहाँ पे। तो इसकी पोजीशन है वन, इसकी पोजीशन है टू, इसकी पोजीशन है थ्री। तो एंड में इंसर्ट करने के लिए पोजीशन की वैल्यू फोर होनी चाहिए, फोर होनी चाहिए। अब अगर मैं इस फोर को देखूं ना यार, तो फोर क्या है, ये जो लेंथ ऑफ द लिस्ट है ना, ये जो लेंथ ऑफ द लिस्ट है प्लस वन है, प्लस वन है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि भैया अगर पोजीशन की वैल्यू लेंथ से एक ज़्यादा होगी, अगर लेंथ से एक ज़्यादा होगी तब हमें कुछ नहीं करना यार, सिंपली इंसर्टेड एंड कॉल कर दो, इंसर्टेड एंड कॉल कर दो, हेड टेल डेटा, और इतना करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाओ, आगे कुछ करना ही नहीं है, ठीक है। दो Subcase क्लियर हो गए हमारे, ओके। Subcase थ्री, Subcase थ्री ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें थोड़ा ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा, बट इजी है, समझ आ जाएगा, ठीक है। क्या था Subcase थ्री? Random, any random position case, any random position case. चलो समझते हैं। लिस्ट है यार हमारे पास, एक लिस्ट है हमारे पास, नोड टू है ये, नोड थ्री है ये, नोड फोर है ये, ये नल को पॉइंट कर रहा है, ये इसको, ये इसको, ये इसको और ये नल को। ये हो गया हेड, ये हो गया टेल, ठीक है। ये पोजीशन वन, ये नोड वन, ठीक है, ये नोड टू, ये नोड थ्री, ये नोड फोर, ठीक है। हमें एक नया नोड दिया गया है, हमें एक नया नोड दिया गया है, इसको बोला गया कि थर्ड पोजीशन पे इंसर्ट कर दो, थर्ड पोजीशन पे इंसर्ट कर दो, मतलब यहाँ कहीं हमें इंसर्ट करना होगा, ठीक है। हाँ भैया ठीक है, चलो रिजल्ट देख लें, रिजल्ट देख लिए कि insertion के बाद हमारा लिस्ट कैसा दिख रहा होगा। क्यों देखते हैं भैया रिजल्ट? क्योंकि इससे क्या-क्या करना है हमें वो स्टेप्स हमें क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। रिजल्ट देख लेते हैं यार। तो insertion के बाद हमारा लिस्ट कुछ ऐसा दिख रहा होगा, नोड वन, नोड टू, ठीक है, नोड थ्री, नो, नहीं नोड थ्री नहीं है, न्यू नोड आएगा ना नोड टू के बाद, हाँ न्यू नोड, फिर इसके बाद नोड थ्री, फिर इसके बाद नोड फोर, हम्म, फिर इसके बाद नोड फोर और ये नल, ये इसको पॉइंट कर रहा होगा, ये इसको, ये इसको, ये इसको और ये फिर नल को पॉइंट कर रहा होगा। डिफरेंस क्या है?
डिफरेंस क्या दिख रहा है, डिफरेंस क्या दिख रहा है? नंबर वन, क्या क्या दिख रहा है हमें डिफरेंस? भैया ये जो न्यू नोड है ना, ये जो न्यू नोड है इसका जो नेक्स्ट वाला पॉइंटर था ये इनिशियली नल को पॉइंट कर रहा था, इनिशियली ये नल को पॉइंट कर रहा था, बट फाइनल लिस्ट में अब ये नोड थ्री को पॉइंट कर रहा है, बट फाइनल लिस्ट में अब ये नोड थ्री को पॉइंट कर रहा है, ठीक है। चलो न्यू नोड का जो नेक्स्ट वाला पार्ट था, न्यू नोड का जो नेक्स्ट वाला पार्ट था वो किसको पॉइंट कर रहा है अब? नोड थ्री को। ओके, नंबर टू, भैया न्यू नोड का जो प्रीवियस वाला पार्ट है ना ये अब नोड टू को पॉइंट कर रहा है, ये अब नोड टू को पॉइंट कर रहा है, ठीक है। न्यू नोड का जो प्रीवियस वाला पार्ट है ये किसको पॉइंट कर रहा है? नोड टू को, ठीक है। तीसरा क्या दिख रहा है भैया, नोड टू का जो नेक्स्ट वाला पार्ट था, नोड टू का जो नेक्स्ट वाला पार्ट था जो पहले नोड थ्री को पॉइंट कर रहा था, जो पहले नोड थ्री को पॉइंट कर रहा था, वो इस केस में नोड, न्यू नोड को पॉइंट कर रहा है। नोड टू का जो नेक्स्ट वाला पार्ट इनिशियली नोड थ्री को पॉइंट कर रहा था वो इंसर्शन के बाद नए वाले नोड को पॉइंट कर रहा है। तो नोड टू का जो नेक्स्ट वाला पार्ट था वो किसे पॉइंट कर रहा है? न्यू नोड को, ठीक है। चौथा डिफरेंस क्या दिख रहा है कि नोड थ्री का जो प्रीवियस वाला पार्ट था, नोड थ्री का जो प्रीवियस वाला पार्ट था जो इनिशियली नोड टू को पॉइंट कर रहा था, जो इनिशियली नोड टू को पॉइंट कर रहा था, वो अब किसे पॉइंट कर रहा है, वो अब किसे पॉइंट कर रहा है? नए वाले नोड को। नोड थ्री का जो प्रीवियस वाला पार्ट था वो अब किसे पॉइंट कर रहा है? न्यू नोड को, ठीक है। हो गया यार, बस चार लाइन का कोड था। पर भैया एक चीज आपने बताई थी, एक चीज आपने बताई थी, क्या बात, कि हम किसी भी नोड को, हम किसी भी नोड को अपने यूज में नहीं ला सकते हैं जब तक हमारे पास उस नोड का एक्सेस नहीं होगा। याद करो मैंने क्या बोला था कि यहाँ पे देखो यार, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं नोड थ्री का भी यूज कर रहा हूँ, नोड टू का भी यूज कर रहा हूँ, यहाँ भी मैं नोड टू का यूज कर रहा हूँ, नोड थ्री का यूज कर रहा हूँ, ठीक है। बट अगर हमारे पास इस नोड टू और नोड थ्री का एक्सेस ही नहीं होगा यार, तो हम इन दोनों का यूज कैसे कर पाएंगे, हम इन दोनों का यूज कैसे कर पाएंगे? तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए we need to create, we need to create two pointers, two pointers, ठीक है, वन विल पॉइंट, एक जो है कहाँ पॉइंट करेगा, one will point the previous node, previous node of given position, previous node of given position, given position मतलब जैसे हमें यहाँ पे इंसर्ट करवाना था ना, हमें यहाँ पे इंसर्ट करवाना था ना अपना एक नया नोड, तो एक नोड इसको, एक नोड इसको पॉइंट कर रहा होगा, एक पॉइंटर इसको पॉइंट कर रहा होगा और दूसरा पॉइंटर इसको पॉइंट कर रहा होगा, ठीक है। And second will point, second will point the next node of given position, the next node of given position, given position, ठीक है। तो एक नोड हमें आगे रखना है, एक नोड हमें पीछे रखना है, ठीक है, हमें ये पता चल गया है। चलो बना ले दो। तो हमने क्या किया, दो पॉइंटर्स बना लिए यार, पीछे वाले को हमने नाम दे दिया बैक और आगे वाले को हमने नाम दे दिया फ्रंट, ठीक है, आगे वाले को हमने नाम दे दिया फ्रंट। अब इनिशियली इन दोनों को कहाँ से इनिशियलाइज करवाएंगे, तो हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं यार, इनिशियलाइज हमें हेड से ही करवाना पड़ेगा, इनिशियलाइज हमें हेड से ही करवाना पड़ेगा, क्योंकि हेड से ही तो हम लिस्ट, लिस्ट को एक्सेस करते हैं ना यार। तो हमारा जो आगे वाला पॉइंटर था ना यार, उसको हमने हेड से इनिशियलाइज करवा दिया, ठीक है। और बैक वाला कहाँ रहेगा, तो बैक फ्रंट के पीछे रहेगा यार, और फ्रंट हेड पे है और हेड के पीछे तो कुछ होता ही नहीं है, हेड के पीछे तो कुछ होता ही नहीं है ना। अब कुछ नहीं का मतलब क्या होता है, नल, कुछ नहीं का मतलब क्या होता है, नल, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद ये होगा कि कुछ ऐसा सीन क्रिएट हो जाएगा, ठीक है, कुछ ऐसा सीन क्रिएट हो जाएगा। ये चार नोड थे हमारे पास, ये चार नोड थे हमारे पास, ठीक है। हेड यहाँ है, ठीक है। हमने दो पॉइंटर्स बना लिए, एक फ्रंट जिसको हमने हेड पे डाल दिया और एक बैक जिसको हमने नल पे डाल दिया, जिसको हमने नल पे डाल दिया, ठीक है। अब हमें इस पोजीशन पे इंसर्ट कराना है, ठीक है, हमें इस पोजीशन पे इंसर्ट कराना है, मतलब बैक हमें यहाँ चाहिए और फ्रंट हमें यहाँ चाहिए, ठीक है। मतलब हमें एक लूप तो चलाना पड़ेगा यार, लूप तो चलाना पड़ेगा ताकि ये दोनों आगे आगे बढ़ते चलें और अपने अपने पोजीशन पे आ जाएं, ठीक है। भैया कंडीशन क्या होगी, कंडीशन क्या होगी, तो मैंने कहा कि एक वेरिएबल ले लेते हैं यार सी एन टी, ठीक है, और इसको मैं इनिशियलाइज करवा देता हूँ वन से, इसको मैं इनिशियलाइज करवा देता हूँ वन से।
अब मैंने कंडीशन लिखा कि वाइल जब तक CNT की वैल्यू पोजीशन से छोटी रहे, जब तक इस काउंटर की वैल्यू पोजीशन से छोटी रहे तब तक बैक और फ्रंट को आगे बढ़ाते चलो। आगे कैसे बढ़ाएंगे, तो मैं कह रहा हूं कि बैक को जहां भी फ्रंट है ना वहां डाल दो। बैक को जहां भी फ्रंट है ना, फ्रंट तो हमेशा उसके घर आगे रहेगा, तो जहां भी फ्रंट है वहां डाल दो और फ्रंट को उसके अगले वाले नोड पे डाल दो। तो फ्रंट को फ्रंट का नेक्स्ट कर दिया हमने और C N T plus plus कर दो, C N T plus plus कर दो, बस लूप हमारा खत्म। Dry run करके देखते हैं, Dry run करके देखते हैं। तो हम्म ओके, पोजीशन की वैल्यू क्या है, पोजीशन की वैल्यू हमें दी हुई है तीन, ठीक है। इनिशियली CNT की वैल्यू हमारे पास क्या है, CNT equal to one है, ठीक है। क्या वन तीन से छोटा है? हाँ, वन तीन से छोटा है, ट्रू आ गया, ठीक है। तो ये जो बैक था यहाँ से हटके, बैक जो था यहाँ से हटके इस पे आ गया, और जो फ्रंट था यहाँ से हटके यहाँ आ गया, ठीक है। चलो, और C N T plus plus हो गया, अब CNT की वैल्यू हो गई टू, ठीक है। फिर इसने चेक किया क्या टू लेस देन थ्री है, फिर से इसको मिल गया ट्रू। तो फिर से जो बैक था ना, बैक यहाँ से हटके जहाँ फ्रंट है वहाँ आ गया, और फ्रंट यहाँ से हटके फ्रंट के नेक्स्ट पे आ गया, ठीक है। अब C N T plus plus हो गया। अब फिर चेक करा क्या थ्री लेस देन थ्री है, तो इसको आंसर मिल गया फॉल्स, और ये हमारी जो लूप थी वो टर्मिनेट, टर्मिनेट हो गई। अब लूप तो टर्मिनेट हो गई, पर जो हमारा बैक था वो हमारे अपने पोजीशन पे आ गया और जो हमारा फ्रंट था वो अपने पोजीशन पे आ चुका है। और यही तो हमें चाहिए था कि एक पॉइंटर इस वाले नोड को पॉइंट करे, इस वाले नोड को पॉइंट करे, और एक पॉइंटर इस वाले नोड को पॉइंट करे। यही तो चाहिए था ना यार हमें, यही तो चाहिए था ना यार हमें। अब हमारे पास इन दोनों नोड्स का एक्सेस आ चुका है, तो हम अपने ये वाले ऑपरेशंस कर सकते हैं, ठीक है। पहला क्या था कि न्यू नोड का जो नेक्स्ट पॉइंटर था, न्यू नोड का जो नेक्स्ट पॉइंटर था वो किसको पॉइंट कर रहा है, नोड थ्री को, ठीक है। और नोड थ्री पे कौन सा है, फ्रंट नोड, ठीक है। तो हमने क्या लिख दिया कि जो न्यू नोड का नेक्स्ट पॉइंटर है, न्यू नोड का जो नेक्स्ट वाला पार्ट है उसको फ्रंट पे पॉइंट करा दो, मतलब आगे वाले नोड पे पॉइंट करा दो, ठीक है भैया।
दूसरा, जो न्यू नोड का जो प्रीवियस वाला पॉइंटर है उसको नोड टू मतलब पीछे वाले नोड पे पॉइंट करा दो, और पीछे वाले नोड पे कौन है, बैक है, ठीक है। तो हमने यहाँ लिख दिया न्यू नोड के प्रीवियस वाले पॉइंटर को बैक वाले पे पॉइंट करा दो, ठीक है। तीसरा क्या है, नोड टू के नेक्स्ट पॉइंटर को न्यू नोड पे पॉइंट करा दो। नोड टू मतलब पीछे वाला नोड, ठीक है, मतलब ये बैक वाला। तो हमने क्या करा कि बैक का जो नेक्स्ट वाला पार्ट है, बैक का जो नेक्स्ट वाला पार्ट है उसको न्यू नोड पे पॉइंट करा दो, ठीक है, उसको न्यू नोड पे पॉइंट करा दो। अब चौथा क्या है कि जो नोड थ्री का प्रीवियस वाला पार्ट है उसको न्यू नोड पे पॉइंट करा दो, और नोड थ्री आगे वाला नोड, ठीक है, मतलब फ्रंट। तो हमने क्या करा, फ्रंट के प्रीवियस को हमने न्यू नोड पे पॉइंट करा दिया, और ये हमारा फंक्शन कंप्लीट, और ये हमारा फंक्शन कंप्लीट। बस इतना सा ही था यार कोड, बस इतना सा ही था यार कोड। रन करके देखिए एक बारी, रन करके देखिए एक बारी। तो उसके पहले एक बार कोड हाथ से लिख लेते हैं यार, उसके पहले एक बार कोड हाथ से लिख लेते हैं, ठीक है। स्टार्टिंग से स्टेप वन, नया नोड हम क्रिएट कर रहे थे। स्टेप वन, नया नोड हम क्रिएट कर रहे थे। कैसे कर रहे थे, ऐसे, ठीक है। कंस्ट्रक्टर हमने कॉल कर दिया, ठीक है। Step two, empty list handle कर रहे थे हम, कैसे, if head equal to equal to null, उस केस में क्या करो, कुछ नहीं, हेड और टेल दोनों को न्यू नोड पे पॉइंट करा दो, हेड और टेल दोनों को न्यू नोड पे पॉइंट करा दो। और इतना करने के बाद क्या करो, फंक्शन के बाहर आ जाओ। इतना करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाओ, आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। Step three, non empty list handle करना है। उसमें तीन Subcases हैं, कौन कौन से हैं? अगर पोजीशन की वैल्यू वन दी रहे, ठीक है, अगर पोजीशन की वैल्यू वन दी रहे, उस केस में क्या करना है, उस केस में हमें इंसर्ट एट बिगिनिंग कॉल करना है, ठीक है, हेड टेल डेटा, ठीक है, कुछ नहीं करना। और इतना करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाना है, इतना करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाना है। Subcase टू क्या था कि अगर पोजीशन की वैल्यू लेंथ से एक ज़्यादा हो, अगर पोजीशन की वैल्यू लेंथ से एक ज़्यादा हो, और ये लेंथ कैसे निकालेंगे, तो लेंथ के लिए हम एक फंक्शन जो हमने लिख रखा था बस वही हम कॉल कर देंगे। तो सबसे पहले इस फंक्शन को कॉल करके वैल्यू को स्टोर करवा लेंगे एक एलियन नाम के वेरिएबल में, ठीक है।
अब यहाँ हम चेक कर लेंगे if head if position equal to equal to length plus one, उस केस में हमें क्या करना है, उस केस में हमें कुछ नहीं करना, इंसर्ट एट एंड कॉल कर देना भैया, हेड टेल डेटा, ठीक है। और इतना करने के बाद रिटर्न आ जाना यार, ठीक है। चलो अब रैंडम पोजीशन वाला Subcase है, उसमें मैंने क्या बोला कि दो पॉइंटर्स ले लेना है, दो पॉइंटर्स ले लेना है, एक बैक जिसको नल पे डाल दो, एक फ्रंट, एक फ्रंट जिसको हेड पे डाल दो, ठीक है। और एक सी एन टी ले लेता है यार, जिसको वन से हमने इनिशियलाइज करवा दिया। अब एक लूप चला दो यार, अब एक लूप चला दो। कब तक चलेगा लूप? जब तक सी एन टी की वैल्यू पोजीशन से छोटी रहे, जब तक लूप चलाओ। और इस लूप के अंदर क्या करना है, कुछ नहीं करना, बैक को जहां फ्रंट है वहां डाल दो, फ्रंट को फ्रंट के नेक्स्ट पे डाल दो, आगे बढ़ा दो, ठीक है। और सी एन टी को प्लस प्लस कर दो, ठीक है। अब जब ये लूप खत्म हो जाएगा तो हमारा बैक और फ्रंट अपने अपने पोजीशन पे आ चुका होगा। पोजीशन पे आने के बाद पहला स्टेप, न्यू नोड के नेक्स्ट वाले पार्ट को किस पे पॉइंट करा दो, फ्रंट पे, आगे वाले नोड पे, ठीक है। दूसरा स्टेप, न्यू नोड के प्रीवियस वाले पार्ट को किस पे पॉइंट करा दो, भैया पीछे वाले नोड पे करवाना था तो हमने बैक डाल दिया, ठीक है। फिर पीछे वाले नोड के नेक्स्ट वाले पार्ट को कहाँ पॉइंट कराना था, न्यू नोड पे, ठीक है। और आगे वाले नोड के प्रीवियस पार्ट को कहाँ पॉइंट कराना था भैया, ये भी न्यू नोड पे। जैसे ही ये हो गया हमारा फंक्शन खत्म, हमारा फंक्शन खत्म यार। रन करके देख लें, रन करके देख लें, समझ आ जाएगा। चलो तो सबसे पहले तो यार जो लेंथ फंक्शन हमने पीछे लिखा था वही लेंथ फंक्शन हम उठा लेते हैं यहाँ से, ठीक है। कहाँ गया, कहाँ गया, हमने लेंथ फंक्शन यहाँ से कॉपी कर लिया, हमने यहाँ पेस्ट कर दिया, ठीक है। Insertion at position void Insert at position, node star type by reference हमने हेड पास कर दिया, node star type by reference हमने टेल पास कर दिया। हमें एक डेटा भी चाहिए और एक पोजीशन भी तो चाहिए ना यार कि किस पोजीशन पे इंसर्ट करवाना है, ठीक है। स्टेप वन क्या था? स्टेप वन क्या था? Creation of new node. Creation of new node कैसे करवाते हैं भैया? बहुत इजी है, बस कंस्ट्रक्टर को कॉल कर दो, ठीक है, बस कंस्ट्रक्टर को कॉल कर दो, ठीक है। स्टेप टू, स्टेप टू क्या था भैया? एम्प्टी लिस्ट को हैंडल करना है। कैसे करते हैं? अगर हेड हमारा नल पे होगा, अगर हेड हमारा नल पे होगा, कुछ नहीं करना है भैया, हेड और टेल दोनों को न्यू नोड पे पॉइंट करा दो, हेड और टेल दोनों को न्यू नोड पे पॉइंट करा के फंक्शन के बाहर आ जाओ, ठीक है। Step three, non empty list handle करना। Step three, non empty list handle करना। इसमें तीन केसेस थे यार, Subcase one, Subcase one कौन सा? इंसर्शन एट बिगिनिंग वाला। मैंने क्या बोला कि अगर पोजीशन की वैल्यू वन होगी, अगर पोजीशन की वैल्यू वन होगी तब क्या करना है हमें? कुछ नहीं करना है, इंसर्शन एट बिगिनिंग कॉल कर दो, हेड टेल डेटा के साथ, ठीक है। और ये करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाओ, ठीक है। Subcase two, Subcase two क्या था भैया? लेंथ निकाल लो पहले, भैया लेंथ निकाल लो पहले, ठीक है। लेंथ फंक्शन हमने हेड पास कर दिया, हमारे पास आ गई लेंथ, ठीक है। मैंने क्या बोला कि अगर पोजीशन की वैल्यू लेंथ प्लस वन हो, अगर पोजीशन की वैल्यू लेंथ प्लस वन हो तब हमें क्या करना है? कुछ नहीं करना है भैया, इंसर्शन एट एंड कॉल कर दो, इंसर्शन एट एंड कॉल कर दो, हेड टेल डेटा, ठीक है। और इतना करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाओ, इतना करने के बाद फंक्शन के बाहर आ जाओ। अब इन दोनों केस में से भी कोई केस नहीं हुआ तो मतलब केस थ्री होगा, कोई भी एक रैंडम पोजीशन, Subcase थ्री, कोई भी एक रैंडम पोजीशन। इस केस में हमने क्या करा, हमने दो पॉइंटर्स बना लिए, एक को हमने नल पे पॉइंट करा दिया जो पीछे रहेगा, और एक को हमने हेड पे पॉइंट करा दिया जो हमारे आगे वाले नोड पे रहेगा, ठीक है। फिर हमने एक काउंटर ले लिया जो कि वन से इनिशियलाइज होगा, ठीक है। फिर हमने क्या करा, एक लूप चला दिया, कब तक? जब तक C N T less than position रहे, जब तक लूप चला दिया। और इस लूप में क्या करना है भैया, बैक को फ्रंट पे डाल दो और फ्रंट को फ्रंट के नेक्स्ट पे डाल दो, ठीक है। अब सी एन टी को प्लस प्लस भी तो करना है ना यार, नहीं तो इनफाइनाइट लूप चल जाएगा। अब जैसे हम इस लूप के बाहर आ जाएंगे, हमारा बैक और फ्रंट अपने अपने पोजीशन पे आ चुका होगा, ठीक है। अब पोजीशन पे आने के बाद क्या करना था भैया, सबसे पहले न्यू नोड का जो नेक्स्ट पॉइंटर था ना, न्यू नोड का जो नेक्स्ट वाला पॉइंटर था ना, उसको पॉइंट करा दो फ्रंट पे, आगे वाले नोड पे। चलो करवा दिया। फिर मैं न्यू नोड का जो प्रीवियस वाला पॉइंटर था ना, उसको पॉइंट करवा दो पीछे वाले नोड पे, ये भी करवा दिया। भैया बैक का जो नेक्स्ट वाला पॉइंटर था ना, उसको पॉइंट करवा दो न्यू नोड पे। चलो ठीक है। भैया फ्रंट का जो नेक्स्ट वाला प्रीवियस वाला पॉइंटर था ना, फ्रंट का जो प्रीवियस वाला पॉइंटर था ना, उसको भी न्यू नोड पे पॉइंट करवा दो, उसको भी न्यू नोड पे पॉइंट करवा दो, और हमारा ये फंक्शन कंप्लीट हो गया। रन करके देख लें, रन करके देख लेते हैं यार। एक बार इनिशियल लिस्ट क्या थी वो देख लेते हैं पहले, एक बार इनिशियल लिस्ट क्या थी वो देख लेते हैं पहले। इनिशियल लिस्ट थी हमारी फोर फाइव सिक्स और सेवन, हेड हमारा फोर पे है, टेल हमारा सेवन पे, ठीक है। चलो पहले पोजीशन वन के लिए कॉल करके देख लेते हैं, पहले पोजीशन वन के लिए कॉल करके देख लेते हैं, ठीक है। इंसर्टेड पोजीशन, हेड पास कर दिया, टेल पास कर दिया, मैं डालता हूँ वैल्यू वन और पोजीशन भी मैं वन डाल रहा हूँ, ठीक है। क्या हमारे पहले पोजीशन पे वन इंसर्ट होगा, देखते हैं। क्या हमारे पहले पोजीशन पे वन इंसर्ट होगा? हमारे पहले पोजीशन पे वन इंसर्ट हो चुका है और हमारा हेड भी अपडेट हो रहा है, ठीक है। भैया लास्ट में इंसर्ट करवा के दिखाओ, लास्ट वाली पोजीशन के लिए। तो हम देख रहे हैं कि हमारे पास कितने नोट्स अभी पांच नोट्स हैं, ठीक है। मतलब पोजीशन छह हमें डालनी पड़ेगी इंसर्ट एट एंड के लिए, ठीक है। इंसर्ट एट एंड के लिए हमें पोजीशन छह डालनी पड़ेगी। हेड टेल मैं वैल्यू डाल देता हूँ आठ, पोजीशन डाल देता हूँ मैं छठे पोजीशन पे हमें ये आठ इंसर्ट करवाना है, हमने ये कह दिया। रन करके देख लेते हैं यार, हमारा यहाँ आठ छठे पोजीशन पे जाके इंसर्ट हो गया है और टेल भी एट पे आ चुका है अच्छे से, ठीक है। भैया बीच में कहीं करके दिखाओ, बीच में कहीं करके दिखाओ। चलो वन और फोर के बीच में टू डाल के देखें, वन और फोर के बीच में टू डाल के देखें। चलो मतलब सेकंड पोजीशन क्या है, वन के बाद हमें इंसर्ट करना है, मतलब सेकंड पोजीशन करते हैं यार। इंसर्टेड पोजीशन हेड टेल, हमें दो डालना है दूसरे पोजीशन पे, हमें दो डालना है दूसरे पोजीशन पे। रन करके देख लेते हैं यार, रन करके देख लेते हैं यार। हमारा ये दो सेकंड पोजीशन पे आ चुका है और हेड और टेल तो वन और एट पे था ही। भैया एक बार और करके दिखाओ, तीन डाल के देखें क्या तीसरे पोजीशन पे, तीन डाल के देखें क्या तीसरे पोजीशन पे, हेड टेल तीन हमें डालना है तीसरे पोजीशन पे, ठीक है। क्या तीन हमारे तीसरे पोजीशन पे आएगा, क्या तीन हमारा तीसरे पोजीशन पे आएगा? चलिए देखते हैं।
हमारा यहाँ तीन तीसरे पोजीशन पे आ चुका है, हेड और टेल हमारा परफेक्टली अपडेट हो रहा है और हमारी ये पूरी लिस्ट 1 2 3 4 5 6 7 8 बन चुकी है। तो बस इतना सही था यार कोड, ये इंसर्शन पोजीशन वाला। अगली वीडियो में हम डिलीशन स्टार्ट करेंगे, कैसे हम डबली लिंक लिस्ट में से एक नोट्स को डिलीट करते हैं, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे यार, और शेयर भी कर दे अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।